हेलो दोस्तों, मैं हूँ शिवानी और स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। तो आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ Kache Aloo se bane बहुत ही टेस्टी और crispy स्नैक की recipe. इसको बनाना काफ़ी आसान है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बहुत ही कम सामान का इस्तेमाल करके आप इसको बना सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके Bell icon को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कच्चा आलू। तो यहाँ पे हम कच्चा आलू ले लिए बड़े बड़े पीसेस में, इसका छिलका हटा के पानी से इसको अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। तो मोटे वाले ग्रेटर से ही इसको कद्दूकस करना है, इसका लच्छा तैयार करना है। तो एक बाउल ले लिए है, ये मोटा वाला ग्रेटर ले लिए, इसी से हम सभी आलू को कद्दूकस कर लेंगे। और ये जो लच्छा है ना वो थोड़ा सा बड़ा बड़ा ही होना चाहिए, इसलिए हम मोटा वाला ग्रेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप भी मोटे वाले ग्रेटर का ही इस्तेमाल करें। इस तरीके से हम इसको अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी आसानी से ये कद्दूकस हो जाएगा। तो एक आलू को कद्दूकस कर लिए हैं। अब हम सभी आलू को इसी तरीके से कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए मोटे मोटे लच्छे इसमें निकल रहे हैं, जिससे कि नाश्ता जो है बहुत ही अच्छा बनेगा। मोटा मोटा लच्छा रहेगा तभी ये नाश्ता अच्छा बनेगा। तो चलिए एक एक करके सभी आलू को हम कद्दूकस कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हम सभी आलू को कद्दूकस कर लिए, इसको हम पानी में डाल दिए ताकि ये काला ना पड़े। तो इसको हम क्या करेंगे, चार से पाँच बार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि आलू का जितना भी स्टार्च है वो हट जाए। तो चार से पाँच बार पानी से अच्छे से साफ़ कर लेंगे, जब तक इसमें साफ़ पानी ना निकलने लगे तब तक साफ़ करना है। तो ये देखिए दोस्तों, आलू को हम अच्छे से पानी से वॉश कर लिए हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। एक चम्मच डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च यानी कि Chilli flakes. उसके बाद इसमें हम डाल देंगे कॉर्नफ्लोर। तो चार चम्मच हम यहाँ पे कॉर्नफ्लोर डाल रहे हैं। तो जितना हम आलू लिए हैं उतना ही कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे चार आलू लिए हैं तो चार चम्मच ही कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल करना है। यहाँ पे हम चार चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। अब इसमें कुछ भी नहीं ऐड करना है। सभी चीज़ों को क्या करेंगे, चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना है। चार आलू, अगर आप पाँच आलू ले रहे हैं तो पाँच चम्मच ही कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल करना है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको हम दस मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि इसमें से जो पानी है वो निकल जाए। तो दस मिनट के लिए इसको छोड़ देते हैं। तो दस मिनट हो चुका है। दस मिनट बाद ये जो आलू है वो पानी छोड़ चुका है। तो इसको अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी सारा इसमें से पानी निकलने लगा है। तो अब हम क्या करेंगे, हाथों से इसको अच्छे से पहले मिक्स करेंगे, उसके बाद इसमें से हम पानी हटाएंगे और साथ साथ ही इसका स्नैक भी तैयार कर लेंगे। इसको बॉल्स की तरह बनाना है। ये देखिए मिक्स कर दिया, आप देख सकते हैं इसमें से ढेर सारा पानी निकलने लगा है। तो अब हम इन पानियों को इन आलूओं में से हटाएंगे और तो थोड़ा सा इसमें से मिक्सचर लेंगे हाथों में, इस तरीके से अच्छे से दबाते हुए इसमें से पानी निकाल लेंगे। ये देखिए काफ़ी सारा पानी निकलने लगा है।
और इस तरीके से जब निकालेंगे और इसको गोल गोल करेंगे तो ये स्नैक बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ज़्यादा मुश्किल नहीं है इसको बनाना, बहुत ही आसान है। बस इसको अच्छे से दबाते हुए सभी पानी को निकाल देना है इसके अंदर से। ये देखिए एक बॉल्स की तरह बन चुका है। तो इसी तरीके से सभी बॉल्स हम बनाएंगे। तो थोड़ा सा हाथों में हिस्सा लेंगे, उसको इस तरीके से दबाते हुए अच्छे से दबाएंगे ताकि आलू में से सभी पानी जो है वो हट जाए और इसका स्नैक बन जाए। तो बॉल की तरह इसको बना लेना है। ये देखिए काफ़ी आसान है बनाना, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो इस तरीके से करते हुए सभी बॉल्स को हम तैयार कर लेते हैं। उसके बाद इसको हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हम आलू के मिक्सचर से सभी बॉल्स को रेडी कर लिए हैं, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे ढेर सारा इसमें से पानी निकला है। तो चलिए इसको रख देते हैं साइड में। अब बारी आती है इन बॉल्स को फ्राई करने की। तो उसके लिए पैन में हम तेल को पहले ही से गर्म होने के लिए डाल दिए थे। तेल का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना है, एकदम अच्छे से डीप फ्राई इसको नहीं करना। अगर डीप फ्राई करेंगे तो ये बॉल्स जो है वो बिखर जाएंगे और अच्छा नहीं बन पाएगा। और एक बार में पैन में ज़्यादा डालना भी नहीं है, बस दो से तीन डालेंगे। जब दस से बीस सेकेंड हो जाए तब और बॉल्स को डालेंगे। तो ज़्यादा नहीं एक बार में डालें, पहले दो डालें या तीन डालें, फिर दस सेकेंड इसको फ्राई होने दे, तब फिर से दो या तीन डाल दे। ऐसे ही ऐसे करके दस सेकेंड पहले फ्राई होने दे, तब और बॉल्स डालने हैं। एक बार में अगर ज़्यादा डाल देंगे तो ये बिखर जाएगा। तो ये देखिए दस सेकेंड इसको पका लिए हैं। अब हम फिर से इसमें एक से दो बॉल डाल के और इसको भी दस सेकेंड पका लेंगे, तब इसमें डालेंगे। नहीं तो ये बॉल्स जो है वो बिखर जाएगा और ख़राब हो जाएगा, अच्छा नहीं बन पाएगा। तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा। तो इस तरीके से हम सभी बॉल्स को इस दस दस सेकेंड का गैप करके डाल देंगे और उसके बाद अलट पलट के इसको फ्राई करेंगे। तो पहला वाला जो बॉल्स हम डाले थे वो थोड़ा सा फ्राई हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको पलटेंगे। तो सबसे पहले जो हम बॉल्स डाले थे इसमें, उसको हम इस तरीके से एक एक करके सभी को पलट देंगे। तो तीन बॉल्स डाले थे, तीनों को हम पलट देंगे और फिर से हम एक दो बॉल्स इसमें डाल देंगे। अलट पलट के इसको इसी तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है। तो ये देखिए काफ़ी आसानी से बन जाएगा। ऐसे में क्या होगा, बिखरेगा नहीं। अगर एक बार में सभी इस स्नैक को आप तेल में डाल देंगे तो ये बिखर जाएगा, अच्छा नहीं बन पाएगा। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा और इसको मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है ताकि अंदर तक ये अच्छे से पके। इस तरीके से हम अलट पलट के सभी स्नैक को अच्छे से पका लेंगे, आप देख सकते हैं। तो पहले जो हम डाले थे वो फ्राई भी हो चुका है, तो इसको हम निकाल लेते हैं तीनों बॉल्स को और एक एक करके इसी तरीके से अलट पलट के सभी बॉल्स को फ्राई कर लेते हैं। इन्हें भी अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो सभी बॉल्स जो है वो फ्राई हो चुका है, आप देख सकते हैं कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। तो सभी बॉल्स फ्राई हो चुके हैं, तो एक एक करके सभी को प्लेट में निकाल लेते हैं, तब हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, एकदम टेस्टी और crispy आलू के बॉल्स बन के हैं तैयार। तो हम इसका नाम दिए हैं आलू का बॉल्स। तो आप लोग इसको क्या कहना पसंद करेंगे ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आपने देखा है इसको बनाना भी आसान है, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो ये आसानी से बन जाएगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप इसको शाम के टाइम में चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं या फिर टमाटो केचप या फिर हरी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। हम इसको सर्व किए हैं मेयोनीज के साथ, जो कि खाने में बेहद टेस्टी लगता है। तो आप लोग भी इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार खाएंगे तो बार बार बना के खाएंगे, इतना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो एक बार ट्राई करना तो इसको बनता है। अगर recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको आज की recipe कैसी लगी।
Share कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।